श्लम्ति अलेकुम तो ओल देपेरेंट्स और जुनियया केजी ग्लास तुलेंगे इंग्ली शुब्जेक सेप्टेमबर मन्स तक सुलेबस हमारा कंपीट हो चुका है तो आज से हम उक्टमर बंस का सुलेबस स्टार्ट करेंगे इंग्लिस में Q, H, P, S, J and Z है आज हम Q for Quill लिखेंगे Q for Quill आपको राइक Q for Quill इसके से लिखेंगे हैं Slanting Line, Circle, Tending Line and Slanting Line Q for Quill Slanting, Circle, Stending and Slanting Q for Quill नापी राइट इसके से लिखेंगे फर्स्ट भी राइट इन कर्से स्माल लेटर्स बुक पेज नमबर 21 Q for Quill राइट आपको लिखनी है पेरेंट्स फूल पेज पर आपको इस तरह से दोर्स देने है स्टुडन्स पर आपको ट्रैसिंग करनी है Q for Quill Speak and Write Q for Quill ट्रैसिंग हो जाएँ उसके बाद इसके बाद ही हाँ डॉट्स के हम आपको स्टार्ट करना है फर्स्ट हम Slanting Line करेंगे सरकल नीचे रेड लाइन तक स्टैंडिंग लाइन करेंगे और रेड लाइन से सेकंड डू लाइन तक स्लांटिंग लाइन करेंगे Q for Quill ये जो दो ब्लू लाइन है उसके अंदर ही आपको लिखना है Q for Quill ये वाली बुक में अच्छे से कंप्रीड हो जा उसके बाद हम इंगलिस की नॉट्बुक में लिखेंगे पैरेंट्स आपको इस तरह से भूक राइडी करने है क्लास वर्क, Q for Quill वन टाइम आपको लिख देना है वन पेज क्लास वर्क और वन पेज हॉंग वर्क नॉट्बुक में भी आपको यही डेट लिखने है 29, 21 स्लांटिंग लाइन सरकल, स्टैंडिंग एंड प्लांटिंग Q for Quill Speak and Write Q for Quill पेले एक लाइन कंप्रीट करने है एक लाइन कंप्रीट हो जाए उसके बाद स्टैकन लाइन स्टाट करने है इस तरह आपको पेले क्लास वर्क का पेज कंप्रीट करना है Then Homework Thank you